Hello students, welcome to Roshan Ki Class YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का आज की इस पाठ्य योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम देखने वाले हैं गणित विषय की आपकी पाठ्य योजना। तो पूरा वीडियो देखिएगा, एक अच्छे टॉपिक पे मैंने, मैंने आप लोगों के लिए पाठ्य योजना बनाई है। आज का टॉपिक है गोले का क्षेत्रफल तथा आयतन। यानी कि आप लोगों को आज के टॉपिक को पढ़ाने में कक्षा सात से लेके छः सात से लेके आठ नौ तक, क्योंकि अब गोले गोले के बारे में आप कक्षा छः में भी पढ़ा सकते हैं, सात में भी पढ़ा सकते हैं, क्षेत्रफल के बारे में कक्षा आठ में पढ़ा सकते हैं, क्षेत्रफल और आयतन के बारे में कक्षा नौ में भी पढ़ा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस class 6 से लेकर क्लास 9 तक के लिए आप ये पाठ्य योजना पढ़ा सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देर नहीं करते, चलिए स्टार्ट करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी चीज़ें प्रिंटेड हैं। तो किसी किसी कॉलेज में प्रिंटेड फाइल मिलती है, किसी किसी कॉलेज में सारी चीज़ें लिखनी होती हैं। तो मैं एक एक चीज़ बताऊँगा आप लोगों को, जिससे अगर आप लोगों को सादी फाइल मिले, प्लेन फाइल मिले, तो भी आप लोग एक एक चीज़ लिख सकें। तो जिस भी पेज से आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उसके ऊपर सबसे दैनिक पाठ्य योजना यानी कि डेली Lesson plan या फिर पाठ्य योजना, दोनों चीज़ें सेम होती हैं, दोनों चीज़ें लिख सकते हैं आप, आपके कॉलेज वाले जो भी रिकमेंड करें। उसके बाद दिनांक लिखना होता है, जिससे ये पता चलता है आपने किस डेट में कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई। विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप ट्रेनिंग करने के लिए जाएंगे। आप जहाँ पे बीएड कर रहे हैं, बीटीसी कर रहे हैं, deled कर रहे हैं, उसका नाम नहीं लिखना है, जिस विद्यालय में आपको भेजा जाएगा उसका नाम लिखना है। यहाँ पे कक्षा की बात की जाए तो मैं पहले बता चुका हूँ, class 6 से लेकर क्लास 9 तक का आप यहाँ पे क्लास लिख सकते हैं। कालांश यहाँ पे अपने अनुसार लिखिएगा। कालांश का मतलब होता है किस पीरियड में आप गए हैं उसकी नंबरिंग करनी होती है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, जिसमें भी आप गए हैं। जैसे फर्स्ट में गए हैं तो फर्स्ट लिखिए, सेकंड पीरियड में गए तो सेकंड लिखिए, थर्ड में गए तो थर्ड लिखिए, अपने अनुसार लिखिएगा। कालांश को ही काफ़ी कॉलेजेस में चक्र कहते हैं, दोनों चीज़ें सेम होती हैं, चक्र और कालांश। यहाँ पे समयावधि की बात की जाए तो आपको जितना भी समय दिया जाए, चालीस मिनट दिया जाए तो चालीस मिनट लिखिएगा, पैंतीस मिनट दिया जाए तो पैंतीस मिनट लिखिएगा, पैंतालीस मिनट दिया जाए तो पैंतालीस मिनट लिखिएगा। विषय है गणित का और पाठ का शीर्षक मैं पहले बता चुका हूँ, गोले का क्षेत्रफल तथा आयतन। अब आता है हमारा उद्देश्य, यहाँ पे देखेंगे सहायक सामग्री यहाँ पे इसने लिख दिया, सहायक सामग्री यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं है, आप प्रस्तावना के पहले लिख दीजिएगा, प्रस्तावना पूर्व ज्ञान के पहले भी लिख सकते हैं, यहाँ पे भी लिख देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। सहायक सामग्री में उन सामग्रियों के बारे में लिखना होता है जिसकी सहायता आप शिक्षण कार्य करने के लिए लेते हैं क्लास में। तो श्यामपट्ट का यूज करेंगे, डस्टर का यूज करेंगे, चौक का यूज करेंगे, लपेट फलक का यूज करेंगे, इसके अलावा संकेतक है, ये सारी चीज़ें भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। उद्देश्य में देखिए यहाँ पे आता है आपका उद्देश्य, ये आपका उद्देश्य है विशिष्ट उद्देश्य, यानी कि आपका जो टॉपिक पढ़ा रहे हैं गोले का क्षेत्रफल तथा आयतन, इसको पढ़ाने के बाद बच्चे क्या क्या सीखने वाले हैं उसके बारे में कम से कम दो से तीन पॉइंट और मैक्सिमम पाँच से छः पॉइंट लिखना होता है। तो यहाँ पे देखिए पहला पॉइंट लिखा गया ज्ञान, इसी को ही ज्ञानोपयोग भी कहते हैं। तो अपेक्षित व्यवहारगत परिवर्तन में ये K one, K two, K three ये लिखने की जरूरत नहीं है, अगर लिखना हो आपके कॉलेज वाले कहें तो यहाँ पे लिखिएगा। ये के वन का मतलब होता है, जैसे ज्ञान को क्या कहते हैं, नॉलेज, नॉलेज को के से, के से डिविन, नॉलेज के से स्टार्ट होता है, तो उसको के वन मतलब ज्ञान का पहला पॉइंट है, ज्ञान का दूसरा पॉइंट है, नॉलेज का, नॉलेज का तीसरा पॉइंट है। तो इसमें देखिए फर्स्ट पॉइंट है छात्रों में गोले का यहाँ पे प्रत्य विकसित होगा। और दूसरा पॉइंट है, छात्र गोले के क्षेत्रफल का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। तीसरा पॉइंट है, छात्र गोले के आयतन का प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। दूसरा है अवबोध, इसमें देखिए लिखा गया पहला पॉइंट, छात्र गोले की व्याख्या कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है, छात्र गोले के आयतन की व्याख्या कर सकेंगे। तीसरा है हेडिंग है यहाँ पे ज्ञानोपयोग, यहाँ पे देखिए लिखा गया छात्र गोले से संबंधित ज्ञान का उपयोग दैनिक जीवन में कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है, छात्र गोले से संबंधित ज्ञान का उपयोग उच्च अध्ययन में कर सकेंगे। कौशल में देखिए लिखा गया है फर्स्ट पॉइंट, छात्र गोले से संबंधित मॉडल बना सकेंगे। दूसरा पॉइंट है, छात्र गोले से संबंधित प्रश्नों का हल शीघ्रता से कर सकेंगे। अब आता है आपका प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में देखिए यहाँ पे सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे सुधार लीजिएगा, पूर्व ज्ञान लिख लीजिएगा। यहाँ पे यहाँ पे पूर्व ज्ञान लिख लीजिएगा। इसने बच्चे ने जिन्होंने भेजा ये पीडीएफ उन्होंने छोड़ दिया है। पूर्व ज्ञान में लिखना है छात्रों को गोले के बारे में समान जानकारी है। अब प्रस्तावना प्रश्न पे आते हैं। प्रस्तावना प्रश्न दो कॉलम यहाँ पे बनाया गया, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया, छात्राध्यापक की जगह छात्राध्यापिका क्रिया हो जाएगा अगर आप लड़की हैं तो। इसमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जा सकता है अपना प्रकरण निकलवाने के लिए। इसमें प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, जैसे पहले प्रश्न का जो उत्तर है उसे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर है उसे तीसरा प्रश्न बनेगा, तीसरे प्रश्न का जो उत्तर है उसे चौथा प्रश्न बनेगा। तो यहाँ पे देखिए पहला प्रश्न है, सचिन तेंदुलकर किस खेल खेल से संबंधित है। अब कुछ भी यहाँ पे जरूरी नहीं कि सचिन तेंदुलकर ही पूछिए, आप विराट कोहली पूछ सकते हैं, सुरेश रैना पूछ सकते हैं, रोहित शर्मा पूछ सकते हैं, जो भी आपके मन में आए। तो यहाँ पे बच्चे तो जरूर बोलेंगे, सब फेमस खिलाड़ी हैं तो सबके बारे में बता सकेंगे बच्चे कि क्रिकेट से संबंधित हैं। दूसरा प्रश्न है, क्रिकेट को किस किन वस्तु के द्वारा खेला जाता है, बच्चे बोलेंगे बॉल और बैट के द्वारा। तीसरा प्रश्न है, बॉल का आकार कैसा होता है, बच्चे बोलेंगे गोलाकार। ठीक है। चौथा प्रश्न है, गोलाकार वस्तुओं के नाम बताइए, बच्चे बोलेंगे फुटबॉल, गेंद। चौथा प्रश्न है, गोले के क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताइए, बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे ही समस्यात्मक प्रश्न होगा आप अपना उद्देश्य कथन बोलेंगे, बच्चों आज हम गोले के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे, यानी कि उद्देश्य कथन में आपको बताना होता है कि आप टॉपिक कौन सा पढ़ा रहे हैं बच्चों को। ठीक है। अब इस टॉपिक को आप प्रस्तुत कर सकते हैं, यानी कि पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। इसको हेडिंग कहते हैं प्रस्तुतिकरण, यानी कि प्रेजेंटेशन। इसको यहाँ पे चार कॉलम में डिवाइड किया गया, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया, श्यामपट्ट। तो शिक्षण बिंदु पहला, गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। विकासात्मक प्रश्न है, गेंद की आकृति कैसी होती है, बच्चे बोलेंगे गोल। दूसरा प्रश्न है, इस गेंद का क्षेत्रफल ज्ञात कर, का ज्ञात करने का सूत्र बताइए, बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक हो जाएगा। स्पष्टीकरण देंगे, गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे पाई का मान आप सभी को पता है बाईस बटे सात रखते हैं। यही चीज़ यहाँ पे श्यामपट्ट पे देखिए लिखा गया, गोला बना दिया गया है, इसका यहाँ पे आर ये दे दिया गया है, ये डायमीटर है और आर त्रिज्या है यहाँ से यहाँ तक। गोले का क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ आर बराबर त्रिज्या हो गया, पाई बराबर बाईस बटे सात हो गया।
दूसरा यहाँ पे अगला प्रश्न है, एक गोले की त्रिज्या यहाँ पे जैसे आपने पढ़ा लिया तो उससे रिलेटेड प्रश्न भी बच्चों से पूछेंगे। तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया, एक गोले की त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर हो तो गोले का क्षेत्रफल निकालिए। तो इसमें पहला यहाँ पे जो बच्चों को समझाएंगे, पहले गोले का क्षेत्रफल का सूत्र बता दीजिए बच्चों को, फोर पाई आर स्क्वायर अभी बताया वो लिख देंगे बच्चे। अब आर का मान यहाँ पे आप सभी को पता है, प्रश्न में पाँच सेंटीमीटर दिया गया तो पाँच सेंटीमीटर रख दीजिए आर की जगह पे, और पाई का मान आप सभी को पता है बाईस बटे सात होता है तो उसको रख दीजिए, चार गुणे बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर यानी पाँच गुणे पाँच कर सकते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा तीन सौ चौदह दशमलव दो आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। दूसरा शिक्षण बिंदु है अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालने के लिए पहले यहाँ पे विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे। यदि गेंद के बीज को काट दिया जाए तो हमें क्या प्राप्त होगा, बच्चे बोलेंगे आधी गेंद या फिर अर्धगोला। दूसरा प्रश्न है इस अर्धगोले का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र बताइए, सूत्र यहाँ पे होगा सूत्र, ठीक, सूत्र बताइए, समस्यात्मक हो जाएगा, स्पष्टीकरण फिर से देंगे आप। अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यहाँ पे, तो अर्धगोले का क्षेत्रफल प्लस कटे हुए भाग से बने वृत्त का क्षेत्रफल, जैसे यहाँ पे देखेंगे, यहाँ फिर से मैं बना देता हूँ आप लोगों को, ये हो गया अर्धगोला और यहाँ पे एक वृत्त बन रहा है ना ये ऊपर, यहाँ पे जैसे यहाँ पे देखिए इस फिगर में ये वृत्त बन रहा है ऊपर, ये अर्धगोला है यहाँ पे। तो क्या करेंगे, अर्धगोले का तो निकालेंगे ही निकालेंगे और वृत्त का भी क्षेत्रफल निकालना होगा आपको। काफ़ी लोग बस अर्धगोले का निकाल लेते हैं, मतलब गोले का हाफ कर देते हैं तो हो सोचते हैं हो गया, लेकिन वहाँ पे एक चीज़ और पृष्ठ क्षेत्रफल बन जाता है ना, ये तो बन ही जाता है बाहर जो दिख रहा है, और यहाँ पे ये भी एरिया तो बनता है, इसलिए इसका भी क्षेत्रफल निकालते हैं। तो यहाँ पे जो होगा अभी बताया मैंने, तो यहाँ पे अर्धगोले का क्षेत्रफल होगा फोर पाई आर स्क्वायर को दो से भाग दे देंगे तो टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, और सर्किल का क्षेत्रफल क्या होता है पाई आर स्क्वायर, दोनों को जोड़ देंगे तो यहाँ पे देखेंगे पाई आर स्क्वायर और टू पाई आर स्क्वायर जब जोड़ेंगे तो थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अर्धगोले का क्षेत्रफल यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा गया थ्री पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पे फिर से आप इससे रिलेटेड प्रश्न पूछेंगे, एक अर्धगोले का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या पाँच सेंटीमीटर है। तो गोले की त्रिज्या अर्धगोले यहाँ पे पहले निकालना है, तो त्रिज्या दिया गया है पाँच सेंटीमीटर, अर्धगोले का क्षेत्रफल अभी बता आपको दिखाया है सूत्र मैंने three pi r square. Three pi r square में यहाँ पे आर की जगह पे पाँच सेंटीमीटर रख दीजिए, पाँच गुणे पाँच हो जाएगा, और पाई की जगह बाईस बटे सात रख दीजिए तो दो सौ पैंतीस दशमलव सात एक सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे, तीसरा शिक्षण बिंदु है गोले का आयतन। आपने यहाँ पे क्षेत्रफल तो निकाल लिया, अब आयतन निकालना सीखते हैं। विकासात्मक प्रश्न है, गोले के क्षेत्रफल का सूत्र बताइए, ज्ञात करने का सूत्र, बच्चे बोलेंगे फोर पाई आर स्क्वायर. दूसरा प्रश्न, गोले के गोले द्वारा घेरे गए स्थानों को क्या कहते हैं, बच्चे बोलेंगे गोले का आयतन। तीसरा यहाँ पे प्रश्न है, गोले के आयतन ज्ञात करने के सूत्र बताइए, बच्चे नहीं बता पाएंगे, समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। जैसे समस्यात्मक प्रश्न होगा स्पष्टीकरण देंगे, गोले द्वारा घेरे गए स्थान को गोले का आयतन कहला, जो गोले द्वारा घेरे गए आयतन, यहाँ पे देखिए ध्यान से, गोले द्वारा घेरे गए स्थान को गोले का आयतन कहते हैं। गोले का आयतन चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है।
पाई बराबर आप सभी को पता है बाईस बटे सात, आर जो होती है वो त्रिज्या होती है। ये यहाँ पे श्यामपट्ट वाले कॉलम में गोला बनाया गया है, त्रिज्या आर रखी गई है, उसका सूत्र चार बटे तीन पाई आर पाई आर क्यूब होता है। अब यहाँ पे प्रश्न पूछेंगे फिर से बच्चों से, जो अभी आपने बताया है उससे रिलेटेड एग्जाम्पल जरूर दीजिए जिससे बच्चे उसको करके अच्छे से उसको तैयार कर सकें। तो प्रश्न है, एक गोले की त्रिज्या तीस तीन सेंटीमीटर है तो इस गोले का आयतन ज्ञात कीजिए। तो पहले गोले का त्रिज्या कितना है, तीन सेंटीमीटर रखा गया है यहाँ पे। गोले के आयतन का सूत्र चार बटे तीन पाई आर क्यूब. तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, चार बटे तीन रखना है, पाई का वैल्यू बाईस बटे सात रखना है और आर की जगह पे तीन दिया गया, तीन का क्यूब कर देंगे। तो यहाँ पे देखेंगे बाईस गुणे चार अट्ठासी हो गया, सात नीचे है, नीचे रखिए और यहाँ पे तीन को एक तीन से कट कर देंगे तो स्क्वायर हो जाएगा। ये तीन का स्क्वायर कितना होता है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, गलत किया गया, देखिएगा यहाँ पे ये तो हो गया अट्ठासी, बाईस चौका अट्ठासी, सात त्रिक इक्कीस होगा ना, यहाँ पे इक्कीस होगा क्योंकि ये सत्ताईस अगर लिखा गया है तो तीन का क्यूब है ये। तो यहाँ पे देखेंगे तो इसको हल करके देख लीजिएगा, इसका ये आपका अट्ठासी गुणे सत्ताईस बटे सात इक्कीस, ठीक है, लगभग लगभग आपका सौ के आसपास ही आएगा क्योंकि यहाँ पे जब आप करेंगे सात त्रिक इक्कीस आएगा जब यहाँ पे, तो ये एक दशमलव दस दशमलव समथिंग जाएगा, ठीक है, उसका जब गुणा करेंगे अट्ठासी में तो ये एक सौ तेरह के आसपास ही होगा। इसको सही कर लीजिएगा नहीं तो गलत हो जाएगा ये प्रश्न। अब पुनरावृत्ति प्रश्न है, देखेंगे यहाँ पे पुनरावृत्ति प्रश्न है पहला, अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो अर्धगोले का अभी मैंने आपको बताया था जब निकालने के लिए, तो वहाँ पे बताया गया था थ्री पाई आर स्क्वायर. दूसरा प्रश्न है, गोले के क्षेत्रफल में पाई का मान क्या होता है, बच्चे बच्चे बताएंगे, पाई का मान होता है बाईस बटे सात। तीसरा प्रश्न सी, गोले के आयतन ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। चौथा प्रश्न है, यदि गोले का क्षेत्रफल छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर है तो गोले की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। यहाँ पे गोले का क्षेत्रफल आप सभी को बताया है, स्टार्टिंग बताया, उसमें सूत्र में रखिए, उसके बाद वहाँ से आर की वैल्यू निकाल लीजिए, पूरा दिया है आपको क्षेत्रफल। गृह कार्य यानी होमवर्क बच्चों को घर से करके लाने के लिए दिया गया है। देखिए पहला प्रश्न है, जब त्रिज्या आर बराबर पाँच सेंटीमीटर हो तो गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। और दूसरा प्रश्न है, गोले का आयतन ज्ञात कीजिए जब त्रिज्या यहाँ पे आर बराबर सात सेंटीमीटर, यहाँ पे सात कीजिएगा, सात सेंटीमीटर कर दीजिएगा क्योंकि जो भी यहाँ पे दिया गया है उसका मात्रक दिया रहेगा, दिया गया है। तो ये था दोस्तों आज का यहाँ पे लेसन प्लान। अगर आप लोगों को आज के लेसन प्लान से हेल्प मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, ठीक है। और अगर ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखना है आप लोगों को, इन्फॉर्मेटिव वीडियो जिससे आप लोगों की हेल्प हो सके, तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा के रखिएगा जिससे मैं आप लोगों की हेल्प के लिए कोई भी वीडियो अपलोड करता हूँ उसके बारे में आपको पता चलता रहे। और इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आपको Roshan Ki Class टेलीग्राम चैनल से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।